बांगलादेश में बिगड़ है हालाद से पूरी दुनिया चिंती थे धाका से लेकर दल्ली तक हलचल तीज है ऐसे में बिहार में भी सीमा वरती इलाकों में चोकसी बढ़ा दी गई है गुरुवार को किशन गंज के पास इसलामपूर सीमा तक सैकडों बांगलादेशी नागरिक पहुँच गई है ये लोग भारत में शरन लेने के लिए आ रहे थे लेकिन बॉर्डर पर चोकस बीसे जवानों ने बांगलादेशी नागरिकों को वापस उनके गाउं भिस दिया बीसेफ ने बांगलादेशी नागरिकों को वापस भेजा बांगलादेश का मुद्दा हर कहीं पर चाया हुआ है बांगलादेश में उपद्रवी धिंद्वों को निशाना बना रहे हैं उनके घरों और दुकानों को लूटा जा रहा है लोगों की हत्या तक की जा रही है ठाका से दिल्ली तक हलचल तेज है तो बिहार में विस सरकार और प्रशासन अलर्ट पर है किशनगच से सटे बंगाल के इसलामपूर थानक्षित्र में बांगलादेश की सीमा पर सैकलों बांगलादेशी नागरिक आ गए और भारत में शरण मांगने लगे बांगलादेशी नागरिकों के बॉर्डर पर जमा उने की सूचना मिलते ही बियस एफ हरकत में आ गया बियस एफ के अधिकारी और जवानों ने सभी नागरिकों को वापस उनके गाउं फेज दिया सीमा सुरक्षा बल का कहना है कि दो बियोपी में घुसपैट की कोशिस की गई लेकिन अधिकारियों और जवानों ने बांगलादेशी नागरिकों को समझा बुझा कर सभी को वापस भेज दिया सभी बियोपी पर अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है आबाद स्थिती से निबटने के लिए 24 घंटे सक्त निगरानी का निरदेश पी दिया गया है आसुष्व सिन्हा, निउज 18, किशन गज बागलादेश में हिंदू के साथ हो रहे अत्याचार पर विश्व हिंदू परिशद ने दुख जताया है विश्व हिंदू परिशद के कंद्रिय सलाहकार पदमश्री डॉक्टर आरें सिंग ने कंद्र सरकार से हिंदू की रक्षा के लिए कदम उठाने की अपील किये उन्होंने कहा कि हिंदू पर हो रहे हमले चिंता का विश्व है उन्होंने दुनिया भर के मानवाधिकार संगठनों से भी आगे आने की अपील की हैं। सब्सक्राइब दुनिया के लोगों को कहना चाहते हैं।